हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Gayatri Official में आपका। SSC constable GD 2024। देखिए आप लोग इंतजार कर रहे हैं पीटी पीएसटी के लिए, तो बड़ी अपडेट आपको दे रहे हैं। पीटी पीएसटी या फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, पहले physical standard test PST PET आप लोगों के डेट फिक्स हो गए हैं। डेट है आपके 23 सितंबर 2024 से शुरू होकर 8/11/2024। अब इतना समय लगेगा तो क्या प्रपोज कर दिया गया है, शेड्यूल बन गया है और शेड्यूल के साथ में एक बड़ी अपडेट आपको और दे देता हूं जो काफी शॉकिंग है कि इस बार बड़ा बदलाव करते हुए प्रक्रिया में पीएसटी पीटी के साथ ही डीवी, यानी कि जो काम बाद में होना था वो डीवी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और DME detail medical examination, DV DME भी उसके साथ ही, यानी कि आप फिजिकल स्टैंडर्ड पहले दिन आप पास हो जाते हैं, उसी दिन सेम डे आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट रनिंग हो जाता है। तो उसके बाद ऐसा नहीं कि दोबारा से लिस्ट आएगा और उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, सारा काम एक साथ ही हो रहा है, जिसमें डीवी डॉक्यूमेंट भी आपको तैयार रखना है। कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स तैयार रखने हैं वो आपके एडमिट कार्ड जो अपडेट होंगे उसमें आएगा, आपके लिए अलग से वीडियो भी बनाएंगे। डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन, अब यहाँ देखिए बहुत सारे कैंडिडेट्स को प्रॉब्लम थोड़ी फेस करनी पड़ेगी कि अभी तक क्या होता था कि कुछ मेडिकल का पॉइंट होता तो उसको फिजिकल के बाद में कैंडिडेट्स उसका सर्जरी करवाना है या जैसा भी ट्रीटमेंट है और है जो भी है, एक्सरसाइज वाला तो ठीक है हम अभी से भी एक्सरसाइज कर सकते हैं, लेकिन जो सर्जरी था आंख का लेजर करवाना है, इस तरह के जो इशू थे वो कैंडिडेट्स या टैटू रिमूव करवाना है, टैटू भी अभी हो जाएगा, लेकिन अब किसी का पाइल्स का प्रॉब्लम है तो यदि अभी सर्जरी करवाते हैं तो वो रनिंग नहीं कर पाएंगे अभी। तो पता चला कि हम सर्जरी करवाने के चक्कर में हम रनिंग में ही बाहर हो गए, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में ही बाहर हो गए। तो अब देखिए तो पॉलिसी है गवर्नमेंट का। अब आप ये भी पूछेंगे कि ये नोटिस कहाँ आया है। नोटिस आपके ये समझिए कि नेक्स्ट वीक आपके नोटिस आ जाएंगे और आपको डायरेक्ट अपॉइंटमेंट के लिए जो एडमिट कार्ड हैं आपके वो आपके मिलेंगे। ये चीज क्लियर है कि फिजिकल और उसके साथ में DV document verification, DME, RME सब एक साथ होगा। डीएमई में आप फिट हो गए, बहुत अच्छी बात है, वरना आपको आरएमई, अब आरएमई सेम लोकेशन पे हो सकता है, लोकेशन चेंज भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है कि आपके सेंटर पे स्पेशलिस्ट है या नहीं है। लेकिन सीआरपीएफ की बात करें तो सीआरपीएफ में ग्रुप सेंटर्स जहां पे कंपोजिट हॉस्पिटल है, निश्चित रूप से ये सब सेंटर्स वहीं होते हैं। बीएसएफ की बात करें तो बीएसएफ में भी ग्रुप वो कंपोजिट हॉस्पिटल जहां होता है वहीं कोशिश की जाती है, या कंपोजिट हॉस्पिटल नहीं तो मेडिकल कॉलेज हो वहां पे सिविल का, तो रेफर के लिए उसमें भेज दिया जाता है स्पेशलिस्ट का ओपिनियन लेने के लिए। तो देखिए दोस्तों, इस वीडियो से घबराने की जरूरत नहीं है, आप अपनी तैयारी में जुट जाइए। तेईस सितंबर से आप लोग तैयार हो जाइए कि आपको तेईस सितंबर आप किसी का पहले आ जाएगा, किसी को आठ नवंबर तक भी टाइम मिलेगा। वो किसको कैसा मिलेगा टाइम वो डिपेंड करता है कि रोल नंबर के अकॉर्डिंग आता है या कैसा आता है, वो प्लान सीआरपीएफ बनाएगी, नोडल फोर्स का काम है। लेकिन ये बात तय हो चुकी है कि सारा काम प्रोसेस आगे का एक साथ होगा। जय हिंद।